hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel always study में आप सभी का स्वागत करता हूं। ये part13 है और part12 तक आपका जो है video मिल चुका है। भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान, इसी टॉपिक पे जो है video बन रहा है, इसी टॉपिक पे आपको क्वेश्चन आंसर दिए जा रहे हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक कर दिया करिए, कमेंट करके बताया करिए कि आपको video कैसा लग रहा है और अपने दोस्तों के साथ video को शेयर भी कर दिया करिए। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रत्यावर्ती धारा को एक दिश धारा में परिवर्तित करता है? तो वो है अल्टरनेटर। ठीक, अल्टरनेटर जो है ये जो है प्रत्यावर्ती धारा को एक दिश धारा में परिवर्तित करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? परमाणु को जो है त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से किस भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? बल एवं दाब, ठीक, सामान्य विमीय सूत्र नहीं है। ठीक, भार एवं बल भौतिक राशि विमीय सूत्र है, आवेग संवेग है, कार्य ऊर्जा है। ठीक, बल और दाब जो है भौतिक राशि के सामान्य विमीय सूत्र नहीं है। विकल्प ए आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है, तब जहाज का स्तर थोड़ा ऊपर आएगा। ठीक है, थोड़ा ऊपर आएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल उतना ही रहेगी, घटेगी नहीं, पहले बढ़ेगा बाद में घटेगा, ऐसा कुछ नहीं है, बढ़ेगा नहीं। तो आपका ये जो विकल्प डी है उतना ही रहेगा। ठीक, ये विकल्प डी आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, जब किसी बोतल, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि, क्योंकि बोतल हिमांक पर सिकुड़ता है नहीं, पानी गर्म करने पर फैलता है नहीं, बोतल में बाहर का तापक्रम अंदर से ज़्यादा होता है, ऐसा कुछ नहीं है। आपका विकल्प जो है जो डी है, पानी जमने पर फैलता है, यही जो है सही है, इसीलिए कांच का बोतल जो है वो टूट जाता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है।
अगला क्वेश्चन है, पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि अस्थायित्व बढ़ाने के लिए, अस्थायित्व बढ़ाने के लिए पहाड़ी पर चढ़ता हुआ व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है, ठीक है, अस्थायित्व को बढ़ाने के लिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि हम भूमध्य रेखा से, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान बढ़ता है, गुरुत्वाकर्षण का मान जो है वो बढ़ता है यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, बल गुणनफल है, बल गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण का, द्रव्यमान और त्वरण का बल गुणनफल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का सामान्य त्वरण होता है, ठीक है। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का सामान्य त्वरण होता है, ठीक है, सामान्य त्वरण होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलनों का आवर्तकाल कम हो जाएगा। जो दोलन होता रहेगा, लड़की जब खड़ी हो जाएगी, उतर जाएगी, तो उसका दोलन आवर्तकाल जो है वो कम हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाए तो उपयुक्त दोनों संवेग दोगुना हो जाता है, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है, ठीक है, ये उपयुक्त दोनों होंगे, ठीक। यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाए तो संवेग दोगुना हो जाता है और गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सदिश राशि है, वेग सदिश राशि है, लंबाई अदिश राशि है, समय अदिश राशि है, द्रव्यमान अदिश राशि है, ठीक है। वेग जो है सदिश राशि है। इन चारों विकल्पों में आपका विकल्प सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? न्यूटन की गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम है, ठीक है। जड़त्व का नियम न्यूटन के प्रति, न्यूटन की गति का प्रथम नियम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, दो वेक्टर जिनका मान अलग है उनका परिणाम शून्य नहीं हो सकता। दो वेक्टर जिनका मान अलग है उनका परिणाम शून्य नहीं हो सकता, ठीक। यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.